बुद्ध और कलकी अवतारों की कथा दैत्यों को मोहित किया और उनसे वैदिक धर्म का परित्याग करा दिया। वे बुद्ध के अनुयाई दैत्य बध कहलाये। फिर उन्होंने दूसरे लोगों से वेद्ध धर्म का त्याग करवाया। इसके बाद माया मुह की आरहत रूप से प्रकट हुआ। उसने दूसरे ल वर्ण संकर होंगे और नीच पुर्षों से दान लेंगे इतना ही नहीं वे लोग डाकू और दुराचारी भी होंगे वाजसनेय ब्रहदारणक मात्रही वेद कैलाएगा वेद की दस-पांच शाखाएं ही प्रमान भूत मानी जाएंगी धर्म का चूला पहने हुए सब लोग अधर्म में ही रूची रखने वाले होंगे राजा रूप धारी मलेच मनुष्यों का भक्षन करेंगे तदनंतर भगवान कलकी प्रकट होंगे वे सिरी विश्णु यशा के पुत्र रूप से अवतिर्ण हो याग्यवल्लक को अपना पुरोहित बनाएंगे उन्हें अस्त् शस्त्र लेकर मलेच्छों का सनहार कर डालेंगे तथा चारों वर्णों और समस्त्र आश्रमों में शास्त्री मर्यादा इस्थापित करेंगे समस्त्र प्रजा को धर्म के उत्तम मार्ग में लगाएंगे उसके बाद श्रीहरी कल की रूप का परित्याग करके अपने धाम मे चले जाएंगे फिर तो पुरुवत सत्य यूग का सामराज्यों का साधूश्रेष्ट सभी वर्ण और आश्रम के लोग अपने अपने धर्म में बिरणता पुरुवक लग जाएंगे इस प्रकार संपूर्ण कल्पों तथा मनवंतरों में श्रीहरी के अवतार होते हैं उन में कामनाओं को प्राप्त कर लेता है तथा निर्मल हिर्दय होकर परिवार सहीत स्वर्ग को जाता है इस प्रकार अवतार लेकर श्रीहरी धर्म की व्यवस्था और अधर्म का निराकरन करते हैं वेही जगत की स्रिष्टी यादी के कारण जगत के स्रिष्टी का वर्णन अगनी देव कहते हैं ब्रह्मन अब मैं जगत के स्रिष्टी आदी का जो श्रीहरी के लीला मात्र है वर्णन करूंगा सुनो श्रीहरी ही स्वर्ग के रचाईता है स्रिष्टी और प्रलय आदी उन्हीं के स्वरूप है स्रिष्टी के आधी कारण वे ही है, वे ही निरगुन है, वे ही सगुन है सबसे पहले सत्रूप अव्यक्त ब्रह्म ही था उस समय न तो आकाश था, न रात दिन आधी का ही विभाग था तदनंतर स्रिष्टी काल में परम पुरुष शिरी विश्णू ने प्रकृती में प्रवेश करके उसे शुद्ध विकृत कर दिया। फिर प्रकृती से महतत्व और उससे अहंकार प्रकट हुआ। अगनी से रस तनमात्रा वाले जल की उत्पत्ती हुई और जल से गंध तनमात्रा वाले भूमी का प्रादुर भाव हुआ। सबसे पहले जल की ही सृष्टी की और उसमें अपनी शक्ती वीर्य का आधान किया। जल को नार कहा गया है क्योंकि वो नर्से उत्पन्न हुआ है नार। जल ही पूर्वकाल में भगवान का अयन निवास इस्थान था। इसलिए भगवान को नारायन कहा गया है। स्वयंभू श्री हरी ने जो वीर्य अस्थापित किया था वो जल में सुवर्णमय अंड के रूप में प्रकट हुआ। उसमें साक्षात स्वयंभू भगवान ब्रह्माजी प्रकट हुए। ऐसा हमने सुना है। भगवान हिरन गर्व ने एक वर्ष तक उस अंड के भीतर निवास करके उसके दो भाग किये। एक का नाम धिलोक हुआ, दूसरे का भुलोक। उन दोनों अंड खंडों के बीच में उन्होंने आकाश की स्रिष्टी की। जल के उपर तैरती हुई पृत्वी को रखा और द इंद्रधनुष, पक्षियों तथा परजन्य का निर्मार्ण किया, तथ भष्षात यग्य की सिध्धी के लिए मुक्से रिक, यजू और सामवेद को प्रकट किया। उनके द्वारा साध्य गणों ने देवताओं का यजन किया, फिर ब्रह्माजी ने अपने भुजा से उ साथ ब्रह्म पुत्रों को ब्रह्माजी ने निश्य ही अपने मन से प्रकट किया, साधु श्रेष्ट ये तथा रुद्रगन प्रजावर्ग की सिर्ष्टी करते हैं, ब्रह्माजी ने अपने शरीर के दो भाग किये, आधे भाग से वे पुरुष हुए और आधे से इस्त्र बन गए, पिर उस नारी के गर्ब से उन्होंने प्रजाव की सिर्ष्टी की, ये ही स्वयामभू मनु तता शत्रूपा के नाम से प्रशिद्ध हुए, इनसे ही मानमिय सिर्ष्टी हुए स्वयामभू मनु के वन्ष का वर्णन, अगनी देव कहते हैं, मुने स्वयामभू मनु से उनकी तपस्विनी भारिया, शत्रूपा ने प्रियवरत और उत्तान पाद नामक दो पुत्र और एक सुन्दरी कन्या उत्पन्न की, वो कमनिया कन्या देवहुती करदम रिशी की भारिया हुई, राजा प्रियवरत से समराट कुक्षी और विराट नामक सामर्थ शाली पुत्र उत्पन्न हुए, उत्तान पाद से सुरूची के गर्ब से उत्तम नामक पुत्र उत्पन्न हुआ, और सुनिती के गर्ब से ध्रू का जन्न हुआ, हेमुने कुमार ध्रूव ने सुन्दर किर्ती बढ़ाने के लिए तीन हजार दिव्य वर्षों तक तप किया। उस पर प्रसन्न होकर भगवान मिश्णु ने उसे सब्तर्शियों के आगे स्थिर स्थान धिर्वपद दिया। धुरू के इस अभ्योदय को देखकर शुकराचार्य ने उनके सुयश का स संभु ने शिलिष्टी और भव्य नामक पुत्र उत्पन किये। शिलिष्टी से उसकी पत्नी सुच्छाया ने क्रमशह रिपू, रिपुंजय, पुष्य, व्रकल और व्रक्तेजा इन पांच निश्पाप पुत्रों को अपने गर्भ में धारन किया। रिपू के वीर्य स से ब्रहती ने चाक्षुस और सर्वतेजा को अपने गर्भ में इस्थान दिया। चाक्षुक्स ने वीरन प्रजापती की कन्या पुष्करणी के गर्भ से मनु को जन्म दिया। मनु से नंगवला के गर्भ से दस उत्तम पुत्र हुए। उनके नाम ये हैं। उरू, पूर शतधुन, तपस्वी, सत्यवाक, कवी, अगनिस्ट, अतिरात्र, सुधुम्न और अभिमनु। औरू के वंच से आगनेईने अंग, सुमना, स्वाती, कृतु, अंगिरा और गए नामक महान तेजस्वी छे पुत्र उत्पन किये। अंग से सुनिथा ने एक ही संतान वेन को जन्म दिया, वो प्रजाओ की रक्षाना करके सदा पाप में ही लगा रहता था, उसे मुन्यों ने कुशों से मार डाला, तदनंतर रिशियों ने संतान के लिए वेन के दाएं हाथ का मन्तन किया, हाथ का मन्तन होने पर राजा प्रथु प्रकट हुए, उन्हें देखकर मु जस से सबको दग्ध करते हुए धनुष और कवच धारण किये हुए ही प्रकट हुए थे, वे संपून प्रजा की रक्षा करने लगे, राज सुय यग्य में दिख्षित होने वाले नरेशों में वे सबसे पहले भूपाल थे, उनके दो पुत्र उत्पन्न हुए थे, अस्त का दोहन किया, उस समय एक साथ ही देवता, मुनेवरिंद, गंधर्व, अपसरागन, पितर, दानव, सर्प, लता, परवत और मनुष्यों आधी के द्वारा, अपने अपने विभिन्न पात्रों में दूही जाने वाले पृत्वी ने सबको इच्छा अनुसार दूथ दिया, जिससे सबने प्राणधारन किये, पृत्वी के जो दो धर्मग्य पुत्र उत्पन्न हुए, उनके नाम थे अंतरधी और पालीत, अंतरधान अंतरधी के अंश से उनकी शिखन्नी नामवाली पत्नी ने अविर्धान को जन्म दिया, अगनी कुमारी धिश्णा ने प्राचीन बहर्ष, शुक्र, गय, कृष्ण, वज्र और अजीन, राजा प्राचीन बहर्षी प्रायह यग्य में ही लगे रहते थे, जिससे उस समय पृत्वी पर दूर दूर तक पुरवाग्र कुश फैल गय थे, इससे वे एश्वर यशाली राजा प्राचीन बहर्षी नाम से विख्यात हुए वे एक महान प्रजापती थे प्राचीन बहर्शी से उनकी पत्नी समुद्र कन्यास सवर्णा ने दस पुत्रों को अपने गर्भ में धारण किया वे सभी प्रचेता नाम से प्रसिद्ध हुए और सब के सब धनुर्वेद में पारंगत थे वे एक समान धर्म का आचरन करते हुए समुद्र के जल में रहकर दस हजार वर्षों तक महान तप में लगे रहे अंतम्य भगवान विश्णु से प्रजापती होने का वरदान पाकर वे संतुष्ट हो जल से बाहर निकले उस समय प्रायह समस्त भूमंडल और आकाश बड़े-बड़े स अगन व्रिक्षों से व्याप्त हो गया था यह देख उन्होंने अपने मुख से प्रकट अगनी और वायू के द्वारा सब व्रिक्षों को जला दिया तब व्रिक्षों का यह सनहार देख राजा सोम इन प्रजेताओं के पास जाकर बोले आप लोग अपना कोप शांत करें यह व्रिक्षगन आपको एक मारिशा नामवाली सुन्दरी कन्या अरपन करेंगे यह कन्या तपस्वनी मुनी कंडू के अंशसरे प्रलोमचा अपसरा के गर्भ से स्वेध बिंदू के रूप में प्रकट हुई है मैंने ही भविश्य की बातें जानकर इसे कन्या रूप में उत्पन कर पाला पोसा है इसके गर्भ से दक्ष उत्पन होंगे जो प्रजा की व्रिध्थी करेंगे प्रचिताओं ने उसकन्या को ग्रहन किया ततपस्षात उसके गर्भ से दक्ष उत्पन हुए दक्ष ने चर अचर दिपद और चतुषपद आधी प्राणियों की मानसि इक स्रिष्टी करके अंत में बहुत सी इस्तिरियों को उत्पन किया। उनमें से दसकों उन्होंने धर्मराज को अर्पन किया और तेरह कन्याएं कश्यप को दी। 27 कन्याएं चंद्रमा को, 4 अरिष्ट नेमी को, 2 बहुपृत्र को और 2 कन्याएं अंगिरा को दी, पुर्वकाल में मानसिक संकल्प से स्रिष्टी होती थी, उसके बाद उन दक्ष कन्याओं से मैथून द्वारा देवता और नाग आधी प्रकट हुए, अब मैं धर्मराज से उनकी दस पत्नियों के गर्व से जो संताने हुई, उस धर्म सर्ग का वार्णन करूँगा, विश्वा नामवाली पत्नी से विश्वे देव प्रकट हुए, साध्या ने साध्यों को जन्म दिया, मरुत्वती से मरुत्वान और वसू से वसूगन प्रकट हुए, भानू से और महुरता से महुरत नामक पुत्र उत्पन्न हुए, धर्मराज के द्वारा लंबा से घोश नामक पुत्र हुआ और यामी नामक पत्नी से नाग विथी नामवाली कन्या उत्पन्न हुए, प्रुत्वे का संपून विशय भी मरुत्वती से ही प्रकट हुए, संकल्पा के गर्व से संकल्पों की व्रिष्टी हुई चंद्रमा से उनकी नक्षत्र रूपिणी पत्नी के गर्व से आठ पुत्र हुए उनके नाम ये हैं आप द्रुव, सोम, धर, अनिल, अनल, प्रत्यूश और प्रभास ये आठ वसु हैं आपके वैततंडय श्रम, शांत और मुनी ना धर की पत्नी मनुहरा के गर्व से द्रविन, हुतहव्यवह, से शिर, प्राण, और रमन उत्पन्न हुए अनिल, पुरुजव और अनल, अगनि का अविज्यात था अगनी का पुत्र कुमार हुआ जो सरकंडों की धेरी पर उत्पन हुआ उसके पीछे शाख विशाख और नैगमे नामक पुत्र हुए। कुमार कृतिका के गर्भ से उत्पन होने के कारण कार्थि के ये कहलाए तथा कृतिका के दूसरे पुत्र सनत कुमार नामक यती विश्व कर्मा का ये विश्व कर्मा दिवताओं के बढ़ाई थे और हजारों प्रकार के शिल्पकारी का काम करते थे उनके ही निर्मान किये शिल्प और भूशन आधी के सहारे आज भी मनुश्य अपने जीवी का चलाते हैं सुरभी ने कश्चप जी के अंश से ग्यारह बुर्धन्य त्वस्टा और रुद्र त्वस्टा के पुत्र महाय सश्वी श्रीमान विश्वरूप हुए हर बहुरूप त्रम्व्यक अपराजीत व्रशाकपी शंभू कर्परदी रैवत म्रगवयाध सर्थ और कपाली ये ग्यारह रुद्र प्रधान हैं यो तो सैक्लों लाखों रुद्र हैं जिनसे ये चराचर जगत व्याप्त है कश्यप आधी के वन्ष का वर्णन है मुने अब मैं अदीती आधी दक्ष कर्ण्याओं से उत्पन्न हुए कश्यप जी की स्रिष्टी का वर्ण करता हूं स्याक्षुक मनवंतर में जो तुशित नामक बारह देवता थे वे हिप्पुन्ह इस वैववस्त मनवंतर में कश्यप के अंश से अधीती की गर्म में आई थे विविश्णू, शक्र, इंग्र, त्वस्ठा, धाता, अर्यमा, पुशा, विवस्वान, सविता, मित्र, वरु भग और अन्शु नामक बारह आदित्य हुए, अरिष्ट नेमी की चार पत्नियों से सोलह संताने उत्पन हुई, विद्वान बहुपुत्र के उनकी दो पत्नियों से कपिला, लोहिता, आदी के भेद से चार प्रकार की विद्धुत स्वरूप कन्याय उत्पन हुई, जैसे आकाश में सूर्य के उदय और अस्तभाव बारंबार होते रहते हैं, उसी प्रकार देवता लोग युग-युग में कल्प कल्प में उत्पन एवं विनिष्ट होते रहते हैं, कश्यप जी से उनकी पत्नी देती के गर्भ से रण कश्यपू और हरन्याक्ष नामक जो सही के नाम से विख्यात हुए, फिरण कश्यपू के चार पुत्र हुए, जो अपने बल पराक्रम के कारण विख्यात थे, इनमें पहला लाद, दूसरा अनुदलाद, और तीसरे प्रलाद हुए, जो महान विश्णु भक्त थे, और चौथा सनलाद था, लाद का पुत् पुत्र हुए, जिनमें बानासुर जिस्ट था, पुर्वकल्प में इस बानासुर ने भगवान उमापती को भक्ती भाव से प्रसंद कर उन परमेश्वर से ये वरदान प्राप्त किया था, कि मैं आपके पास ही विचरता रहूंगा, हरन्याक्ष के पांच पुत्र थे, श पुलोमा दानों की पुत्री थी शची, उपदानों की कन्या हय शीरा थी और विश्परवा की पुत्री शर्मिस्ठा, पुलोमा और कालका ये दो वैश्वानर की कन्याय थी, ये दोनों कश्वजी की पत्नी हुई, इन दोनों के करोड़ों पुत्र थे, प्रलात के वंस में चार करोड निवात कवच नामक दैखते हुए कश्चप जी की तामरा नामवाली पत्नी से 6 पुत्र हुए उनके अत्रिक्त काकी शनेई भासी गृधिका और शुची ग्रवा आदी भी कश्चप जी की भारियाएं थी उनसे काक आदी पक्षित पन्न हुए तामरा के पुत्र घोडे और उमुट थे विनिता के अरुण और गरुण नामक दो पुत्र हुए सुर्सा से हजारों साप उत्पन्न हुए और कद्रू के गर्व से भी शेश वाशुकी और तक्षक आदी सहस्रों नाग उत्पन्न हुए क्रोधावशा के गर्व से दंशन शील दांत वाले सर को प्रकट हुए धरा से जल पक्षी उत्पन्न हुए सुर्भी से गाय भैस आदी पश्वों की उत्पन्न हुए इरा के गर्व से त्रण आदी उत्पन्न हुए खसा से यक्ष राक्षस और मुनी के गर्व से अपसराइं प्रकट हुए इसी प्रकार अरिश्टा के गर्व स गंधर्व उत्पन्न हुए इस तरह कश्यब जी से स्थावर जंगम जगत की उत्पत्ती हुई इन सब के असंख पुत्र हुए देवताओं ने दैत्यों को युद्ध में जीत लिया अपने पुत्रों के मारे जाने पर दिती ने कश्यब जी को सेवा से संतुष्ट किया वो इ तब इंद्र ने ये छिद्र तुटी या दोश धून कर उसके गर्म में प्रविष्ट हो उस गर्म के तुकड़े तुकड़े कर दिये किन्तु वरत के प्रभाव से उनके मृत्यू नहीं हुई वे सभी अत्यंत तेजस्वी और इंद्र की साहयक उन्चास मरुत नामक देव उन्हें विभिन् समूहों का राजा बनाया अन्यसब के अधिपती तथा परिगणित अधिपतियों के भी अधिपती साक्षात श्रीहरी ही हैं ब्राम्हनों तथा अउशदियों के राजा चंद्रमा हुए जल के स्वामी वरुन हुए राजां के राजा कुवेर हुए पित्रों के यमराज और भूत आदी के स्वामी सर्व समर्थ भगवान शिव हुए तथा शैलों, परवतों के राजा हिमवान हुए और नदियों का स्वामी सागर हुए। दक्षन दिशा में शंकपद और पस्षिम में केतुमान रक्षक निपतुए। इसी प्रकार उत्तर दिशा में रण्य नोमक राजा हुआ। ये प्रतिसर्ग का वर्ण किया गया है।